आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है doubtnut live में। कल हमने चैप्टर शुरू किया था नया, pair of linear equations in two variables. तो कल के क्लास में किया था इसके बारे में अपन ने शुरुआत, आज इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे। ग्राफिकल मेथड क्या होता है, कैसे अपन सॉल्व करते हैं ग्राफिकल मेथड से क्वेश्चंस, उसके बारे में आज की क्लास में अपन करने वाले हैं बात। Pair of linear equations, graphical method of solving pair of linear equations. यार जैसा कि कल की क्लास में देखा था अपन ने कि जो यार linear equation in two variable होती है वो किसको रिप्रेजेंट करती है, स्ट्रेट लाइन को। और अगर स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करेगी तो यार अब Pair Of Linear Equation किसको, दो स्ट्रेट लाइंस को रिप्रेजेंट करेंगे। किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, दो स्ट्रेट लाइंस को, टू स्ट्रेट लाइंस। ठीक है, इसमें टोटल अपने पास बेटा तीन केस हो सकते हैं। क्या क्या केस हो सकते हैं? केस नंबर एक है कि भैया दोनों लाइन इंटरसेक्टिंग हो, कि एक लाइन ऐसी है और एक लाइन ऐसी, दोनों एक दूसरे को क्या कर रहे हैं बेटा, दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हो। दूसरा केस क्या हो सकता है बेटा, दूसरा केस कि यार दोनों पैरेलल भी हो सकते हैं, दोनों स्ट्रेट लाइन पैरेलल, ये पैरेलल स्ट्रेट लाइन है, एक दूसरे के पैरेलल में चलती रहेगी हमेशा। ठीक है, और थर्ड केस अपने पास आ सकता है कोइंसिडेंट। थर्ड केस क्या हो सकता है अपने पास, कोइंसिडेंट लाइंस। ठीक है, एक के ऊपर एक, ये एक लाइन है और इसके जस्ट ऊपर दूसरी वाली लाइन है। ठीक है बेटा, तीन केस हो सकते हैं अपने पास। एक ये हो सकता है कि भैया दोनों एक दूसरे के आस पास चल रही, एक दूसरे के ऊपर चल रही है, एक जहां से एक पास हो रही है वहीं से दूसरी भी पास हो रही है। इस तरह के तीन केस हो सकते हैं। ठीक है बेटा, तो अब बात करते हैं कि यार क्या क्या है ये सॉल्यूशन क्या है भाई, क्या बोल रहा है वो, graphical method of solving a pair of linear equation. भाई Pair Of Linear Equation को ग्राफिकल मेथड से कैसे सोल्व करेंगे इसकी बात आ रही है। यार सॉल्यूशन क्या होता है, सॉल्यूशन x और y का ऐसा वैल्यूज जो दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई करता हो, है कि नहीं? क्या है सॉल्यूशन, क्या है बेटा, x एंड y की ऐसी वैल्यूज जो दोनों इक्वेशंस को सेटिस्फाई करता हो। ये अपने पास एक इक्वेशन है, a one x plus b one y plus c one equal to zero. एक ये a two x plus b two y plus c two equal to zero. ठीक है बेटा, अब यहाँ पे अपने पास सोल्यूशन क्या है, x एंड y की ऐसी वैल्यूज जो दोनों इक्वेशंस को सेटिस्फाई करती हो। ठीक है, अब दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई करने वाली x की वैल्यू चाहिए। अब जैसे मान लो ये वाली एक लाइन की इक्वेशन है, तो इस वाली लाइन पे जितने भी पॉइंट हैं वो सारे, जितने भी पॉइंट इस लाइन पे हैं वो सारे इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे। सिमिलरली ये दूसरी लाइन है, यहां पे जितने भी पॉइंट है वो सारे, वो सारे इस वाली लाइन की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे। यार जो इन दोनों में कॉमन पॉइंट होगा, x एंड y की ऐसी वैल्यूज जो दोनों को एक साथ सेटिस्फाई करेगी वो, वो यहां पे आएगी। तो जहां पे ये इंटरसेक्ट करेंगी, क्या करेंगे बेटा, जहां पे ये इंटरसेक्ट करेंगी वो अपने पास क्या हो जाएगा, ये अपने पास इन दोनों का सॉल्यूशन हो जाएगा। समझ रहे हो बात को? मतलब x एंड y की ऐसी वैल्यूज जो एक साथ दोनों इक्वेशंस को सेटिस्फाई कर रही हो। भाई इस पे जितने पॉइंट है वो सारे इसकी इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं, इस पे जितने पॉइंट है वो सारे इसकी इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं। तो दोनों को एक साथ कौन से पॉइंट सेटिस्फाई कर रहे हैं, एक ही पॉइंट आएगा जहां पे ये दोनों इंटरसेक्ट कर रही होंगी, है कि नहीं बेटा? तो जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन होगा वो इन दोनों का कॉमन सॉल्यूशन आ जाएगा। अब यार यहां पे देखें, यहां पे एक पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, तो इसका लिख देंगे अपन यूनिक सॉल्यूशन। जब अपने पास दोनों लाइंस इंटरसेक्टिंग होंगी, हाँ बेटा अभी बताएंगे रुको, ठीक है, होमवर्क के बारे में डिस्कस करेंगे आखिरी में। जहां पे ये दोनों लाइन इंटरसेक्ट करेंगे उसको क्या बोलेंगे अपन, यूनिक सॉल्यूशन, अगर इंटरसेक्टिंग लाइन है। और अगर पैरेलल लाइन है तो क्या कभी ये मिलेंगी, ये क्या, क्या ये पैरेलल लाइंस कभी मिलेंगी? कोई ऐसा पॉइंट आएगा जो दोनों में कॉमन होगा? ऐसा हो ही नहीं सकता। तो इसको अपन बोल देंगे कौन सा, नो सॉल्यूशन। यहां पे इन दोनों का कोई सॉल्यूशन नहीं आएगा, ठीक है बेटा। और जब दोनों लाइन एक दूसरे के ऊपर से ही चल रही होंगी तो जितने भी पॉइंट होंगे सारे दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहे होंगे, इसको अपन बोल देंगे इनफाइनाइट सॉल्यूशन। कौन से सॉल्यूशन बोल देंगे इनको बेटा, इनफाइनाइट सॉल्यूशंस बोल देंगे जो दोनों लाइन कोइंसिडेंट होंगी। तो इतनी सी बात है। अब इनके लिए कंडीशन भी जान लेते हैं, भैया क्या कंडीशन है। इंटरसेक्टिंग लाइंस के लिए जो कंडीशन होती है वो क्या होती है, पहले वाले के लिए यहाँ इंटरसेक्टिंग लाइंस के लिए कंडीशन होती है A one upon A two is not equal to B one upon B two. अगर ऐसा होगा तो ये दोनों इंटरसेक्टिंग लाइन होंगी। कौन सी होंगी, इंटरसेक्टिंग लाइंस। ठीक है बेटा, अगर ऐसा हुआ A one upon A two is equal to B one upon B two is not equal to C one upon C two, तो बेटा ये कौन सी लाइन हो जाएंगी, ये अपने पास हो जाएंगी पैरेलल लाइंस। ये पहले के लिए हो गया, ये पैरेलल लाइंस, ये दूसरे के लिए हो गया। एंड कोइंसिडेंट लाइंस के लिए क्या हो जाएगा बेटा, कोइंसिडेंट लाइन के लिए हो जाएगा A one upon A two is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two. ये अपने पास हो गया कोइंसिडेंट लाइन के लिए। ये टोटल अपने पास तीन केस बन सकते हैं, या तो दो लाइन इंटरसेक्ट करेगी, या दो लाइन पैरेलल होगी, या दो लाइन एक दूसरे के ऊपर चलेगी, ये, ये कोइंसिडेंट होगी। ठीक है, ठीक है बेटा, क्लियर है। अब देखें यार किस तरह के सवाल हमसे पूछे जा सकते हैं, उसके बारे में थोड़ी थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। ठीक है बेटा, थोड़ा सा चलते हैं, थोड़ा सा इसका स्क्रीनशॉट ले ले सभी लोग, जिसको भी जरूरत हो उसका इस, इसका स्क्रीनशॉट ले सकता है, फटाक से ले ले स्क्रीनशॉट, फिर अपन थोड़ा आगे चलने की कोशिश करेंगे। ले लिया स्क्रीनशॉट, हाँ थोड़ा सा आगे चलते हैं। ये अपने पास क्या बोल रहा है, solve graphically the system of equations, solve graphically the system of equations. एक दे रखा है अपने पास x plus y equal to three, x plus y equal to three. दूसरा अपने पास दे रखा है three x minus two y is equal to four. दो इक्वेशंस दे रखी है, कैसे इनका ग्राफ ड्रॉ करते हैं कल बताया था अपन ने। टेबल बना लेते हैं, टेबल बना लेते हैं। टेबल कैसे बनेगी बेटा, यहाँ पे x और y, अगर x का वैल्यू वन होगा तो y का वैल्यू टू, x का वैल्यू टू होगा तो y का वैल्यू वन। दो ही पॉइंट बहुत है, इसके लिए भी टेबल बना लेते हैं, x कॉमा वाई। कोशिश करें कि ऐसे पॉइंट ले जो इंटीजर हो, ठीक है। तो यार इसके लिए अगर अपन क्या रखेंगे, y का वैल्यू रख लेते हैं, y का वैल्यू वन रखेंगे तो x कितना आ जाएगा, ये टू इधर जाएगा तो सिक्स हो जाएगा, x इक्वल टू टू आ जाएगा, टू कॉमा वन आ गया। अगर y का वैल्यू अपन कितना रखेंगे, एक पॉइंट और ले लेते हैं, y का वैल्यू ऐसा रख लेते हैं, y का वैल्यू फोर रख लेते हैं, y का वैल्यू फोर रखेंगे, टू इंटू फोर एट, उधर जाके ऐड होगा तो ट्वेल्व, थ्री से डिवाइड करेंगे तो फोर, एक फोर कॉमा फोर आ जाएगा। ठीक है बेटा, दोनों पे दो दो पॉइंट पता चल गए। अब अपन आगे ग्राफ पे, ये ग्राफ पे आ गए।
ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस, ये नेगेटिव एक्स एक्सिस, ये पॉजिटिव वाई एक्सिस, ये negative y axis. One two three four five, minus one minus two minus three, ये हो जाएगा अपने पास one two three four, minus one minus two minus three minus four, ऐसा हो जाएगा बेटा। ठीक है, पहले वाले के लिए देखते हैं, x equal to one and y equal to two. Colour change कर लेते हैं, इंक का कलर पहले वाले को रेड से बना लेते हैं। X equal to one, x पे एक चलना है और वाई पे दो, इस तरह से चलना है। ठीक है, ये अपने पास पॉइंट हो जाएगा, इस पॉइंट को मैं मार्क कर रहा हूं क्या, वन कॉमा टू। दूसरा पॉइंट क्या है बेटा, टू कॉमा वन, क्या चलना है, एक्स पे टू चलना, वाई पे वन, तो एक्स पे टू चल रही है, वाई पे वन, तो ये दूसरा पॉइंट हो गया। ठीक है बेटा, तो इन इन दोनों को कर लेते हैं ज्वाइन। कुछ इस तरह से ये लाइन अपने पास पास, कुछ इस तरह से ये लाइन पास हो जाएगी। तुम लोगों के पास तो ग्राफ भी होगा और स्केल भी होगा, तो अच्छी लाइन बना सकते हो। ठीक है, ये अपने पास किसकी इक्वेशन आ गई, एक्स किसकी लाइन आ गई, x plus y equal to three की। ठीक है बेटा, दूसरी लाइन देखते हैं, दूसरी लाइन किस तरह से बनेगी, दूसरी लाइन कैसी बनेगी, x equal to two and y equal to one, x equal to two y equal to one, एक पॉइंट तो यही आ गया। X equal to four and y equal to four, ये फोर कॉमा फोर यही आ जाएगा क्या, फोर कॉमा फोर, ये पॉइंट फोर कॉमा फोर है। इन दोनों को ज्वाइन कर दें, इन दोनों को अपन ने कर लिया है ज्वाइन, तो ये दोनों ज्वाइन होके कुछ इस तरह से पास हो जाएगी। तो ये वाला जो अपने पास दोनों पे कॉमन पॉइंट है, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कहां पे आ रहा है बेटा, टू कॉमा वन पे। टू कॉमा वन पे पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आ रहा है, तो अपन कह देंगे कि इसका एक यूनिक सॉल्यूशन है। और यूनिक सॉल्यूशन क्या है, यूनिक सॉल्यूशन अपने पास क्या है, x equal to two and y equal to one, ये अपने पास इसका सॉल्यूशन। इस तरह से ग्राफिकल मेथड से अपन इक्वेशंस को करेंगे सॉल्व। ये अपने पास अगला सवाल है। अच्छा क्विज आ गई भाई, क्विज जल्दी से दे दो। अभी बताई थी कंडीशन क्या है पैरेलल लाइंस की।
45 सेकेंड्स का समय है, आप लोगों ने बोला था 45 देना है तो 45 ही दिया अपन ने। Question number 2, for what value of k do the equations represent lines intersecting at a unique point? एक k के किस वैल्यू के लिए ये दोनों जो इक्वेशंस दे रखी है यूनिक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेगी। पहला सवाल देखते हैं। ये पहला सवाल three x plus two k y, तो यार पैरेलल लाइंस के लिए बताएं क्या थी कंडीशन। पैरेलल लाइंस ये थी कि a one upon a two is equal to b one upon b two is not equal to c one upon c two, ये कंडीशन थी। तो पहले तो इस, इनको कंपेयर कर लेते हैं। Suppose this is a one x plus b one y plus c one equal to zero, ये अपने पास है a two x plus b two y plus c two equal to zero. इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करना पड़ेगा। Three x plus two k y minus two is equal to zero, ठीक है। तो यहाँ पे ए वन आ जाएगा थ्री, बी वन आ जाएगा टू के एंड सी वन आ जाएगा माइनस टू। यहाँ से देखेंगे तो ए टू आ जाएगा बेटा कितना टू, बी टू आ जाएगा फाइव एंड सी टू आ जाएगा कितना वन। ये वाली कंडीशन में पुट कर लेते हैं a one upon a two, three upon two is equal to b one upon b two, two k upon five is not equal to c one upon c two minus two upon one, ठीक है। इन दोनों को इक्वेट करेंगे तो यहाँ से अपने पास के का वैल्यू क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर, ये इधर मल्टीप्लाई होगा, ये इधर मल्टीप्लाई होगा, तो fifteen is equal to four k, तो के इक्वल टू क्या आ जाएगा फिफ्टीन अपॉन फोर।
ये आ जाएगा फोर पैरेलल लाइंस। एक बात ध्यान रखें कि यार ये जो है इसके इक्वल नहीं होना चाहिए, इससे देख लेना three upon two minus two के इक्वल नहीं है, इसलिए ये पैरेलल लाइंस हो जाएंगी। ठीक है बेटा, तो इसका आंसर आ जाएगा fifteen upon four, D answer आ जाएगा इसका। बेटा यही shortcut method, A one upon A two is equal to B one upon B two is not equal to C one upon C two. ये क्या बोल रहा है, for what value of k do the equations this and this represent two intersecting lines at a unique point. बेटा वो एंड क्या है, मतलब जहां पे इंटरसेक्ट करेंगे वो सॉल्यूशन है, एंड थोड़ी होता है। ठीक है, तो इंटरसेक्टिंग लाइंस के लिए क्या है कंडीशन, कोई बताएगा? खैर रहने दो, तुम तो बातें करने लग जाओगे। Intersecting lines A one upon A two is not equal to B one upon B two, ये कंडीशन थी कि इंटरसेक्टिंग लाइंस के लिए। यहाँ पे A one B one C one निकाल लेते हैं, ये A one x plus B one y plus C one equal to zero के इक्वल, ये A two x plus B two y plus C two equal to zero के इक्वल। थोड़ा सा मॉडिफाई करना पड़ेगा, k x minus two y minus three equal to zero, ये three x plus y minus five equal to zero. तो ए वन आ जाएगा के, बी वन आ जाएगा अपने पास कितना माइनस टू, और सी वन आ जाएगा माइनस थ्री। ए टू आ जाएगा बेटा थ्री, बी टू आ जाएगा वन और सी टू आ जाएगा माइनस का फाइव। क्या चाहिए हमें, इतनी सी बात चाहिए, A one upon A two is not equal to B one upon B two, तो k upon three is not equal to B one upon B two minus two upon, ये हो जाएगा क्या माइनस टू अपॉन वन। इसको इधर मल्टीप्लाई कर लेंगे तो k is not equal to minus का सिक्स, ये अपने पास इसका उत्तर आ जाएगा। के माइनस छः के बराबर नहीं होना चाहिए। ये देखो ये बोल रहा all real values except minus six, D answer आ जाएगा। क्या होना चाहिए, के माइनस सिक्स के अलावा कोई भी वैल्यूज ले सकता है। भाई ये बोल रहा है के माइनस सिक्स के इक्वल नहीं होना चाहिए, तो कोई भी रियल वैल्यू ले सकता है, किसके अलावा, माइनस सिक्स के अलावा। इसका ले लो स्क्रीनशॉट, फिर अपन भागते हैं थोड़ा आगे चले। हम्म, ये एक सवाल है अपने पास फिर से। So graphically that the system of equations has no solution. पहले तो अपनी कंडीशन से देख लेते हैं, ग्राफिकली भी देख लेंगे। क्या है ये, two x plus four y is equal to ten and three x plus six y is equal to twelve. ऐसा जाएगा कि two x plus four y minus ten equal to zero and three x plus six y minus twelve equal to zero. इसको कंपेयर कर ले, a one x plus b one y plus c one equal to zero. इसको भी कंपेयर कर लेते हैं, a two x plus b two y plus c two equal to zero. तो ए वन आ जाएगा टू, बी वन आ जाएगा four, c one minus ten, a two आ जाएगा थ्री, बी टू आ जाएगा सिक्स, सी टू आ जाएगा माइनस ट्वेल्व। तो क्या होना चाहिए पैरेलल लाइंस के लिए, क्या थी condition, a one upon a two is equal to b one upon b two is not equal to c one upon c two. A one upon a two क्या हो जाएगा टू अपॉन थ्री, ये हो जाएगा फोर अपॉन सिक्स, ये हो जाएगा minus ten upon minus twelve. ये तो टू से कैंसिल हो गया, टू अपॉन थ्री ही आ जाएगा। ये कितना हो जाएगा minus minus five by six. तो ये दोनों तो इक्वल है पर ये इसके इक्वल नहीं है, तो पैरेलल लाइंस हो जाएगी। अब ग्राफिकल मेथड देख लेते हैं किस तरह से इनका ग्राफ बनेगा दोनों का देख लेते हैं। तो ये अपने पास दे रखा है two x plus four y is equal to ten. यहाँ से टेबल बना ले एक्स कॉमा वाई, एक्स और वाई के क्या क्या वैल्यूज आ जाएंगे। ऐसा रख ले क्या, एक्स इक्वल टू वन रखेंगे तो वाई इक्वल टू कितना आ जाएगा टू, उधर जाके माइनस वाई इक्वल टू टू आ जाएगा। उसके बाद एक्स इक्वल टू थ्री रख ले क्या, एक्स इक्वल टू थ्री रखेंगे तो ये टू इंटू थ्री सिक्स, उधर जाके माइनस होगा टेन माइनस सिक्स फोर, तो वाई इक्वल टू वन आ जाएगा। दूसरी अपने पास क्या है ये three x plus six y equal to twelve, x y, x equal to zero रखेंगे तो वाई इक्वल टू टू आ जाएगा क्या, एंड एक्स इक्वल टू क्या रखें, एक्स इक्वल टू टू रख लेते हैं, एक्स इक्वल टू टू रखेंगे तो ये हो जाएगा y equal to one, three into two six, उधर जाके माइनस होगा twelve minus six, six y equal to six, तो वाई इक्वल टू वन। ठीक है बेटा, अब दोनों का बना लेते हैं ग्राफ। ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस, ये negative y axis, x axis, ये वाई वाई एक्सिस, ये negative y axis. One two three four, one two three four, minus one minus two minus three minus four, minus one minus two minus three. देखें पहले वाली लाइन कहाँ पे? वन कॉमा टू पे, वन कॉमा टू, एक्स पे वन चलना, वाई पे टू, ये वाला पॉइंट हो जाएगा, एक पॉइंट आ गया। एक्स पे थ्री चलना, वाई पे वन, एक्स पे थ्री वाई पे वन, ये ठीक है। दोनों को कर ले ज्वाइन, दोनों को ज्वाइन कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद दूसरे वाली लाइन, दूसरे वाले लाइन एक्स पे जीरो वाई पे टू, तो जीरो कॉमा टू तो कहीं आ जाएगा, एक पॉइंट हो गया। फिर क्या है two comma one, two comma one कहाँ पे आएगा, टू कॉमा वन यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे। इन दोनों को ज्वाइन करेंगे तो ये भी इसके साथ साथ ऐसे ही चलती रहेगी, ठीक है बेटा। हाँ बेटा नो सॉल्यूशन ही बोल रहा है, has no solution. No solution किसके लिए होते थे? पैरेलल लाइंस के लिए। ये देखो बताया शुरुआत में कहाँ गया, ये रहा, पैरेलल लाइंस के लिए नो सॉल्यूशन, ठीक है। तो पैरेलल लाइंस होंगी तभी नो सॉल्यूशन होगा, इतनी सी तो बात, यही तो बोल रहे हैं, ठीक है। दोनों का ग्राफ बनाना सिंपल सी बात है, एक्स और वाई की दो दो वैल्यूज ले लो, एक पॉइंट आ गया वन कॉमा टू, एक आ गया three comma one. One comma two कहाँ पे आ जाएगा, ये one comma two, three comma one यहाँ पे आ गया। इन दोनों को जोड़ने पे पहली लाइन आ गई। फिर दूसरे के लिए अपने पास क्या है बेटा, बोर्ड में असली ग्राफ आपको मिलेगा, बोर्ड में असली ग्राफ अपने को मिलेगा, ठीक है। दूसरे के लिए क्या आ गया, एक्स जीरो वाई टू, तो एक्स जीरो यहाँ पे होता है, ये जीरो कॉमा जीरो है और वाई पे टू चलना है, तो ये आ गया ये पॉइंट। दूसरा पॉइंट है टू कॉमा वन, एक्स पे टू चलना है तो एक्स पे टू चल रही है और वाई पे वन चलना है, ये ये वाला पॉइंट आ गया। इन दोनों को ज्वाइन करके दूसरी लाइन बन गई, ठीक है बेटा। आगे चले, हाँ अगला देखते हैं क्या बोल रहा है। So graphically that the system of equations has infinitely many solutions, ठीक है, देखते हैं। तो पहली इक्वेशन अपने पास three x minus y equal to two and दूसरी इक्वेशन है nine x minus three y equal to six. इसको थोड़ा इधर ले आते हैं, three x minus y minus two equal to zero और nine x minus three y minus six equal to zero. ये अपने पास a one x plus b one y plus c one equal to zero, a two x plus b two y plus c two equal to zero. अच्छा स्क्रीनशॉट लेना था, हाँ ये आप ले लो स्क्रीनशॉट। बेटा व्हाइट बोर्ड में ग्राफ से नहीं दिखा सकते क्या, मतलब कैसे दिखाना है ग्राफ से? ले लिया स्क्रीनशॉट। अब ग्राफ पेपर लेके आना मुश्किल है थोड़ा। ये भाई साहब जो अनुराग हैं थोड़ा पढ़ाई पे ध्यान दो आप, नहीं तो मेरे पास सबका नंबर है, सबकी वाट लगा सकता हूँ मैं कभी भी। थोड़ा बातें कम करें और पढ़ाई पे ध्यान दें। तो बेटा ए वन आ जाएगा अपने पास थ्री, बी वन आ जाएगा माइनस वन, सी वन आ जाएगा माइनस टू, ए टू आ जाएगा नाइन, बी टू अपने पास आ जाएगा माइनस थ्री, सी टू आ जाएगा माइनस सिक्स। ठीक है बेटा, तो अपने पास क्या थी, अपने पास कोइंसिडेंट लाइंस की कंडीशन क्या थी? कोइंसिडेंट लाइंस ऐसा था क्या, A one upon A two is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two. A one upon A two निकालें, A one upon A two कितना है, ये three upon nine, one by three हो जाएगा, थ्री से कैंसिल कर लो। B one upon B two कितना है, minus one upon minus three, ये भी वन अपॉन थ्री आ गया। C one upon C two कितना है, minus two upon minus six, two three जा सिक्स, ये भी वन बाई थ्री आ गया। तीनों इक्वल आ गए। ठीक है, अब ग्राफ बना के भी देख लेते हैं। इस पे three x minus y equal to two, यहाँ पे क्या पॉइंट ले सकते हैं, X Y, x equal to zero ले लेंगे तो वाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस का टू, और एक्स इक्वल टू वन ले लो तो एक्स इक्वल टू ये हो जाएगा three minus y equal to two, y उधर चल जाएगा तो, तो ये भी वन आ जाएगा, एक वन कॉमा वन आ जाएगा, दो पॉइंट आ गए। ठीक है, उसके बाद जो दूसरी लाइन है अपने पास क्या है, nine x minus three y is equal to six, x y, x equal to two ले लेंगे तो क्या हो जाएगा एटीन और थ्री वाई उधर, ऐसा लिख लेते हैं, nine x minus six equal to three y, x equal to two लेंगे तो नाइन टू जा नाइन टू जा एटीन माइनस सिक्स ट्वेल्व एंड ये हो जाएगा फोर, ट्वेल्व अपॉन थ्री फोर। ठीक है, और क्या ले ले, एक्स इक्वल टू थ्री ले ले क्या, एक्स इक्वल टू थ्री लेंगे तो twenty seven minus six twenty one upon three seven आ जाएगा, थ्री कॉमा सेवन। अब ग्राफ बना लेते हैं, तुम लोग मेरी बात मानते हो क्या? बातें करना बंद करते हो क्या जो मैं तुम्हारी बातें मानूं? बताओ। तुम अपने हिसाब से चलते हो, अपन अपने हिसाब से चलेंगे। ठीक है, तो पहले वाले को लेते हैं zero comma minus two, X पे जीरो चलना है, वाई पे माइनस टू। पेन का कलर चेंज कर लेते हैं, एक्स पे जीरो और वाई पे माइनस टू, ये आ गया जीरो कॉमा माइनस टू। दूसरा पॉइंट क्या लेना है, वन कॉमा वन, ये वन कॉमा वन आ गया, ये वन कॉमा वन आ गया। ठीक है, हाँ ले सकते हैं बेटा, कोई समस्या नहीं हो। ठीक है, तो ये अपने पास कुछ इस तरह की बन जाएगी लाइन। ठीक है, दूसरे वाली भी बना लेते हैं। हाँ, दूसरे वाले में क्या है, two comma four, two comma four कहाँ पर आएगा, ये टू ये फोर, कहीं यहाँ पर आ जाएगा टू कॉमा फोर, ये वाला पॉइंट आ गया। फिर क्या है point three comma seven, three comma seven, ये थ्री कॉमा सेवन थोड़ा सा यहाँ पे आ जाएगा। तो इन दोनों पॉइंट को भी ज्वाइन करेंगे तो ये भी सेम ही लाइन पे अपने पास आ जाएंगे। अभी मेरे में ग्राफ पेपर नहीं है मेरे पास, इसलिए थोड़ा ग्राफ थोड़ा टेढ़ा वेढ़ा सा आ रहा है। बाकी तुम लोग ग्राफ पेपर में जब अच्छे से स्केल से बनाओगे तो एकदम सेम टू सेम ग्राफ आएगा, एक लाइन दूसरी लाइन के ऊपर आएगी। ठीक है, क्लास का टाइम चेंज नहीं हो सकता, यही रहेगा। हाँ बेटा, मैं बहुत गुस्से में हूँ, तुम लोगों ने कल बहुत सारी बातें की और मैंने मना किया उसके बाद भी। थोड़ा नीचे लेना।
दूसरे टाइप का किस तरह का क्वेश्चन करवाएं बेटा बताओ, नीचे लेना और, और नीचे, हाँ और नीचे। मैं भी अभी आया हूँ और जाने भी वाला हूँ नेक्स्ट मंथ। ओके कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुम सारी क्लास को डिस्टर्ब भी तो करते हो। अपने को यहाँ इधर पढ़ने वाले बच्चे चाहिए, ऐसे नहीं चाहिए जो यहाँ चैटिंग करने आते हैं, ठीक है, ये बात ध्यान में रखो। इधर पढ़ाई के लिए आए हो तो पढ़ाई पे ध्यान दो। हाँ बेटा ट्वेल्थ को भी पढ़ाते हैं, ठीक है, हो गया। स्क्रीनशॉट ले लो इसका जल्दी से फटाक से। हाँ बेटा टेबल कैसे बनाते हैं देखें, ये अपने पास ये इक्वेशन है, ठीक है। तो यहाँ से अपन क्या लिख सकते हैं, ऐसा लिख सकते हैं क्या, y को इधर ले जाते हैं और टू को इधर ले आते हैं, तो y equal to three x minus two हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा। जब x का वैल्यू जीरो रखूंगा इसमें तो three into zero minus two, तो y इक्वल टू क्या आ जाएगा, माइनस का टू आ जाएगा, ठीक है बेटा। जब अपन इसमें x का वैल्यू वन रखेंगे, three into one three minus two, x का वैल्यू y का वैल्यू भी वन आ जाएगा। ऐसे बनाते हैं टेबल, ठीक है बेटा। उसके बाद ये है, ये था, यहाँ पे अपन ने लिख लिया, क्या लिख लिया, nine x minus six equal to three y. जब मैंने x का वैल्यू टू रखा तो ये क्या जाएगा, नाइन टू जो eighteen, eighteen minus six equal to three y, तो twelve equal to three y, तो y क्या जाएगा, ट्वेल्व अपॉन थ्री, फोर आ गया, ठीक है। उसके बाद x का वैल्यू थ्री रखा तो ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन माइनस सिक्स, तो twenty one equal to three y, तो y इक्वल टू क्या आ जाएगा, twenty one upon three, seven आ जाएगा, ठीक है। ये अपने पास थ्री कॉमा सेवन हो जाएगा। क्लियर है? स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे चलते हैं थोड़ा सा एक क्विज और कर लेते हैं बेटा, भाई क्विज भेज देना भाई, क्विज भेज दे, क्विज। हम्म कंसिस्टेंट का मतलब होता है जिसका कोई सॉल्यूशन होता है। कंसिस्टेंट का मतलब which has solution, which has at least one solution.
हो गया। क्वेश्चन नंबर टू, इनका बताना है कि ये कौन सी लाइन है, कौन सी कंडीशन को सेटिस्फाई कर रही हूँ। दो कंडीशन बताई थी, उनमें से देखो कौन सी कंडीशन को, तीन कंडीशन बताई थी, कौन सी कंडीशन को सेटिस्फाई कर रही है, जल्दी जल्दी बता दो। पहला क्वेश्चन देखते हैं भाई, कंसिस्टेंट, देखो तीन तरह के बताए थे अपन ने। पहला इंटरसेक्टिंग, इंटरसेक्टिंग मतलब एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेगी तो उसका था क्या, यूनिक सॉल्यूशन। दूसरा अपने पास था पैरेलल लाइंस, पैरेलल लाइंस, उसका अपने पास था नो सॉल्यूशन। तीसरा अपने पास था कोइंसिडेंट लाइंस, इसमें अपने पास थे इनफाइनाइट सॉल्यूशन। कंसिस्टेंट का क्या मतलब है, which has at least one solution. तो भाई एक सॉल्यूशन इधर है और इधर तो इनफाइनाइट, ये दोनों सिस्टम क्या हो जाएंगे, कंसिस्टेंट हो जाएंगे। कौन कौन से, इंटरसेक्टिंग लाइंस वाला और कोइंसिडेंट लाइन वाला, इंटरसेक्टिंग और coincident. D option is the correct answer पहले क्वेश्चन के लिए, ठीक है। ये दूसरा हो गया। क्या पूछ रहा है कि ये कौन सी लाइन है, पैरेलल है, कोइंसिडेंट है या इंटरसेक्टिंग है, देख लेते हैं। इसको अपन ऐसे लिख लेंगे five x minus fifteen y minus eight equal to zero, और दूसरा क्या हो जाएगा, three x minus nine y minus twenty four upon five equal to zero. इसको मान लेते हैं a one x plus b one y plus c one equal to zero. A one five, b one minus fifteen, c one minus eight. यहाँ पर a one three, b one minus nine, c one minus twenty four upon five. ठीक है, तो देखें a one upon a two कितना आ रहा है, a one upon a two, a one upon a two कितना आ रहा है बेटा, five upon three. B one upon b two भी देख लेते हैं, b one upon b two कितना आ रहा है, माइनस फिफ्टीन अपॉन माइनस का नाइन। अच्छा b two, a two b two c two ले लीजिए। B one upon b two कितना आ रहा है, माइनस फिफ्टीन अपॉन, माइनस से माइनस कैंसिल, थ्री से कैंसिल करेंगे तो ये फाइव टाइम्स होगा, ये three times. A one upon a two equal to b one upon b two आ रहा है। C one upon c two भी देख लेते हैं, C one upon c two कितना आ रहा है, ये आ रहा अपने पास minus eight upon minus twenty four upon five. ये डिनोमिनेटर के डिनोमिनेटर में तो ये तो ऊपर आ जाएगा, एट थ्री जा, तो ये भी अपने पास फाइव अपॉन थ्री आएगा। A one upon A two equal to B one upon B two is equal to C one upon C two, तीनों इक्वल आ रहे हैं। A one upon A two is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two is equal to five upon three. तीनों की वैल्यू सेम आ रही है फाइव अपॉन थ्री के इक्वल, तो क्या हो जाएगा, तो ये अपने पास हो जाएगा क्या, कोइंसिडेंट लाइंस हो जाएंगी। कोइंसिडेंट लाइन का क्या मतलब है, ये कोइंसिडेंट वाला ऑप्शन ए आ जाएगा, इसके इनफाइनाइट सॉल्यूशन होंगे। ठीक है, क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट सॉल्यूशन हो जाएंगे। ठीक है, हो गए दोनों सवाल आगे सबको। एक ये क्वेश्चन है, क्या बोल रहा है, draw the graph of the following equations. ठीक है, क्या बोल रहा है, एक तो two x minus y minus two equal to zero, two x minus y minus two equal to zero. ठीक है, दूसरा अपने पास है four x plus three y minus twenty four equal to zero, तीसरा y plus four equal to zero. ठीक है, कौन सा क्वेश्चन बेटा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, हाँ क्विज फर्स्ट को कर देते। कंसिस्टेंट का मतलब क्या है बेटा, जिसका कम से कम, देखो दो तरह के सिस्टम होते हैं, एक होते हैं consistent, at least one solution, at least one solution, दूसरे होते हैं इनकंसिस्टेंट, जिसका नो सॉल्यूशन हो। तो कंसिस्टेंट में कौन कौन से आएंगे, यूनिक सॉल्यूशन वाला और इनफाइनाइट सॉल्यूशन वाला। यूनिक सॉल्यूशन मतलब इंटरसेक्टिंग लाइंस, इनफाइनाइट सॉल्यूशन मतलब कोइंसिडेंट लाइंस। ठीक है, नो सॉल्यूशन मतलब पैरेलल लाइंस।
ठीक है, ये है इतनी सी बात, क्लियर है। उसके बारे में बताएंगे बेटा, थ्योरेटिकल टेस्ट क्वेश्चन वाला टेस्ट के बारे में भी, ठीक है। आगे सबको तो कंसिस्टेंट कब होगा, या तो इंटरसेक्टिंग हो या कोइंसिडेंट हो, और इनकंसिस्टेंट के लिए पूछेगा तो पैरेलल हो जाएगा। क्लियर है। ये वाले सवाल पे ध्यान देते हैं। Obtain the vertices of the triangle so obtained, also determine its area. इसके बारे में करते हैं बात। देखें यहाँ पे देखें, पहला टेबल बना ले, यहाँ पे ऐसा हो जाएगा क्या, two x minus y equal to two, y को उधर तो y equal to two x minus two हो जाएगा। एक्स और वाई की वैल्यू निकाल लेते हैं। एक्स इक्वल टू वन रखेंगे तो बेटा क्या हो जाएगा, two into one, two minus two, y equal to zero. X equal to two रखेंगे तो two into two four, four minus two, तो one comma zero and two comma two से पास होएगा ये। दूसरे वाला देखें, यहां से अपन क्या लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं क्या, four x plus three y is equal to twenty four, तो three y equal to twenty four minus four x, तो वाई इक्वल टू क्या आ जाएगा, twenty four minus four x upon three. यहां पर रख लेते हैं एक्स और वाई। बेटा एक्स का वैल्यू क्या रखे पहले, एक्स का वैल्यू थ्री रख ले क्या, एक्स थ्री रखेंगे तो क्या हो जाएगा, twenty four minus twelve upon three, four आ जाएगा क्या, ट्वेल्व अपॉन थ्री। और अगर एक्स का वैल्यू अपन क्या रखेंगे, सिक्स रखेंगे, तो twenty four minus twenty four upon three, तो ये जीरो आ जाएगा इसके लिए। यहाँ पे क्या है, y equal to minus four, table बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स इक्वल टू कुछ भी हो, वाई इक्वल टू तो माइनस फोर ही रहेगा, तो एक्स इक्वल टू जीरो ले लें और एक्स इक्वल टू वन ले लें, ठीक है, ऐसा कुछ हो जाएगा। अच्छा आप देखें, अब तीनों का ग्राफ बना लेते हैं, X, X dash, Y, Y dash, one two three four five six, one two three four five, minus one minus two minus three minus four, minus one minus two minus three minus four, ठीक है। अब देखें पहले वाली लाइन में वन कॉमा जीरो कहाँ पर आ रहा है, पहले वाली लाइन के लिए बना लेते हैं, कलर रेड ले लेते हैं पहले के लिए। वन कॉमा जीरो, एक्स पे चलना है वन, वाई पे चलना है जीरो, तो ये वाला पॉइंट हो जाएगा क्या, ये वन कॉमा जीरो, ठीक है। दूसरे वाला देखें टू कॉमा टू, एक्स पे भी टू चलना है और वाई पे भी टू चलना है, एक्स पे भी टू चलना है और वाई पे भी टू चलना है, ठीक है। ये दोनों को मिला लेते हैं, ये अपने पास पहली लाइन आ गई, पहली लाइन इस तरह से बन गई, ठीक है। उसके बाद दूसरे वाला देखें, दूसरे वाली लाइन को अपन ग्रीन से बना लेते हैं, ये ग्रीन से बना लेते हैं। थ्री कॉमा फोर, एक्स पे थ्री चलना है और वाई पे फोर, ये थ्री आ गया, वाई पे फोर, यहाँ पे आ जाएगा क्या, ये वाला पॉइंट यहाँ पे आ गया, ये थ्री कॉमा फोर आ गया, ठीक है। और दूसरा क्या है, six comma zero, six comma zero कहाँ पे आएगा, एक्स पे सिक्स चलना, वाई पे जीरो, ये दूसरा पॉइंट आ गया। इन दोनों को भी मिला लें, इन दोनों को भी मिला लिया, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है अपने से, x equal to zero, y equal to minus four, ये वाला। दूसरा क्या बोल रहा है, x equal to one, y equal to minus four, ये ये पॉइंट ये रहा, ये दोनों को मिला लेंगे। अच्छा इसको तीसरे पेन से मिलाते हैं किसी से, तीसरे वाली लाइन को अपन कौन से पेन से, इससे मिला लेते हैं, हाँ ये अपने पास ये तीसरे वाली लाइन हो जाएगी, ये अपने पास y plus four equal to zero, पहले वाली थी अपने पास two x minus y minus two equal to zero, और ये वाला कौन सा है, ग्रीन वाला, ये अपने पास है four x plus three y minus twenty four equal to zero. ये तीनों के अपने पास लाइन आ गई। हाँ कुछ करना पड़ेगा इनका, बहुत चैट कर रहे हैं, बाकी लोगों को भी नहीं पढ़ने दे रहे हैं। तो यार ये वाला पॉइंट क्या आ जाएगा, यहाँ पे देखें ये वाला पॉइंट क्या आ जाएगा, y इक्वल टू तो इसमें माइनस फोर है, y का वैल्यू माइनस फोर रखेंगे इसमें तो क्या आ जाएगा minus four, x equal to minus one, तो ये तो हो गया minus one comma minus four. ये वाला पॉइंट कहाँ आ जाएगा, कहीं इधर बाहर जाके इंटरसेक्ट करेगा, इधर लिख रहा हूं मैं, ये वाला पॉइंट क्या आ जाएगा बेटा, ये वाला पॉइंट अपने पास आ जाएगा, y तो माइनस फोर, यहाँ देखें फोर एक्स ये कितना हो जाएगा minus twelve minus twenty four is equal to zero, तो कितना हो गया माइनस थर्टी सिक्स, तो ये हो जाएगा अपने पास नाइन कॉमा माइनस फोर, ये वाला पॉइंट जो इधर इधर वाला वर्टेक्स आएगा, ये वाला वर्टेक्स हमें पता है कितना है थ्री कॉमा फोर, ये दोनों तो थ्री कॉमा फोर पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं। तीनों वर्टेक्स निकल गए। तीनों वर्टेक्स निकलने के बाद अपन क्या करेंगे, क्या पूछा है उसने, ऑल्सो डिटरमाइन इट्स एरिया। बेटा ट्रायंगल के एरिया का फॉर्मूला पता है कि एरिया ऑफ ट्रायंगल, पीछे चले गए क्या अपन, हम्म इरेजर है, एरिया ऑफ ट्रायंगल, पेन भी सेलेक्ट करना पड़ेगा। हाँ, एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, हाफ बेस इंटू हाइट। देखें बहुत सही, काफी सही बताया आप लोगों ने। ये तो बेस हो जाएगा माइनस वन से, एक्स का वैल्यू कहाँ पे है, वाई का तो कांस्टेंट है इस पे माइनस फोर, एक्स का वैल्यू माइनस वन से लेकर नाइन तक है, तो एक्स ये तो अपने पास बेस कितना हो गया, बेस हो जाएगा अपने पास नाइन माइनस माइनस का वन, टेन हो गया बेस। तो हाइट कितनी हो जाएगी बेटा, हाइट हाइट वाई एक्सिस पे मेजर कर लेते हैं। यहाँ पे y equal to minus four है और यहाँ पे y इक्वल टू फोर है, तो ये हो जाएगा अपने पास फोर माइनस माइनस का फोर, एट हो जाएगा। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल कितना हो गया, हाफ टेन इंटू एट, ये फाइव फाइव एट जा फोर्टी, इसके एरिया आ जाएगा फोर्टी स्क्वायर यूनिट्स। ठीक है, क्लियर? किसी को कोई डाउट तो नहीं है इसमें, जल्दी बता दो। हाँ रिपीट करते हैं। पहले तीनों लाइन बना ली जो भी अपने पास इक्वेशन दे रखी थी। तीनों लाइन को बनाने के लिए हमने क्या किया, उसके बाद तीनों वर्टेक्स निकल जाएंगे। यहाँ पे y equal to minus four था तो इसमें y equal to minus four रखेंगे तो क्या हो जाएगा two x minus minus four plus two, तो two x plus four minus two, two x plus two, x equal to minus one हो गया। तो minus one comma minus four आ गया, ये थ्री कॉमा फोर पे दोनों इंटरसेक्ट कर रही थी, ये वाला आ गया नाइन कॉमा माइनस फोर। ठीक है, तो एरिया ऑफ ट्राइंगल क्या होता है, हाफ बेस इंटू हाइट। तो बेस तो बेटा ये वाला हो जाएगा, यहां से लेकर यहां तक का बेस हो जाएगा, मतलब माइनस वन से लेकर नाइन तक का, क्योंकि ये तो फिक्स ही है, माइनस फोर है, ये भी माइनस फोर है, तो ये इसका बेस कितना हो गया, माइनस वन से लेकर नाइन तक, टेन हो गया, नाइन माइनस माइनस का वन तो टेन हो गया। तो हाइट कितनी हो जाएगी, ये देखो वाई पे कहां से कहां तक जा रहा है, माइनस फोर से प्लस फोर तक, तो माइनस फोर मतलब नीचे भी माइनस फोर है, मतलब फोर नीचे और फोर ऊपर है, तो टोटल कितना हो गया, four minus minus four, eight अपने पास ये हो गया। हाफ बेस इंटू हाइट अपने पास, इसका एरिया कितना आ जाएगा, फोर्टी स्क्वायर यूनिट्स। क्लियर है? स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से। हाँ भाई साहब, बालवीर ने बोला है कि सर टेबल कैसे बनाते हैं। देखो ये बेटा इधर देखें, अभी ये अपने पास इक्वेशन थी, यहां से y का मान निकाल लिया मैंने, क्या हो गया, टू एक्स माइनस टू, ठीक है ठीक है। तो यहाँ पे x का वैल्यू वन रखेंगे तो एक हो जाएगा two into one, two minus two, y का वैल्यू जीरो हो जाएगा। X का वैल्यू जब अपन क्या रखेंगे, टू रखेंगे तो हो जाएगा two into two, four minus two, y का वैल्यू भी टू हो जाएगा, इस तरह से, ठीक है। देखो बेटा ये माइनस वन से लेकर कहां तक है, इधर नाइन तक है, मतलब नाइन तो पॉजिटिव है और माइनस वन नेगेटिव है, तो टोटल कितना हो गया, ये रहा नाइन, ये रहा, ये वाला पॉइंट जो इधर वाला वर्टेक्स है वो नाइन है, ठीक है। हाँ वर्टेक्स बता रहे हैं। देखो ये वाला क्या है, ये वाली लाइन की इक्वेशन क्या है, y plus four equal to zero, मतलब इस वाली लाइन पे y equal to minus four ही रहेगा। और वैसे आप ऐसे भी निकाल सकते हो, आप कैसे निकाल सकते हो, जब आप ग्राफ बनाओगे ना तो यहाँ पे जो ये वाला पॉइंट आएगा, तीनों का ये वाला जो पॉइंट आएगा, ग्राफ में देख लेना कौन सा पॉइंट है, समझ रहे हो। और जब ग्राफ से बनाओगे तो ये वाला स्केल से मेजर कर लेना, बेस स्केल से मेजर कर लेना और हाइट भी स्केल से मेजर कर लेना, हो जाएगा। बेस जब अपन ग्राफ में बनाओगे तो ग्राफ में क्या होगा, स्केल से मेजर कर लेना भाई कितने अपने पास डिस्टेंस आ रही है, समझ गए, ठीक है। स्केल से मेजर कर लेना, बेस भी और हाइट भी आ जाएगा। इधर तो अपने पास स्केल है नहीं, बोर्ड भी बड़ा, इतना बड़ा स्केल लाना पॉसिबल भी नहीं है। ये इसका आ जाएगा आंसर। ये घर पे कर लेना ये वाला क्वेश्चन। ये होमवर्क में किसी को डाउट है कि कल अपन ने तीन क्वेश्चन दिए थे होमवर्क में, ठीक है, तीन सवाल है, किसी को डाउट है क्या इसमें?
जल्दी से बता दो, किसी को डाउट नहीं है? डाउट? हाँ, ये आज का होमवर्क है। तीन सवाल है, एक दो ले लो स्क्रीनशॉट जल्दी से, और ये तीसरा क्या बोल रहा है, on comparing ratios find out whether the following pair of linear equations are consistent और इनकंसिस्टेंट। कंसिस्टेंट का मतलब क्या है, या तो क्या होनी चाहिए यूनिक सॉल्यूशन या इनफाइनाइट सॉल्यूशन। इनकंसिस्टेंट मतलब नो सॉल्यूशन। अच्छा, पहले वाले में डाउट है, क्या बोलता है, अ, क्या बोल रहा है, Altaf tell his daughter seven years ago I was seven times as old as. देखो कैसे करते हैं ऐसे क्वेश्चंस। हाँ, क्या बोल रहे हैं, Aftab tells his daughter seven years ago I was seven times as old as you were then. तो पहले प्रेजेंट एज मान लेते हैं, let present age of Altaf is Aftab x years, ठीक है, and present age of his daughter ये मान लेते हैं अपन वाई ईयर्स, ठीक है। एक्स ईयर्स और वाई ईयर्स दोनों की एज मान ली। क्या बोल रहा है, सेवन ईयर्स एगो, तो सेवन ईयर्स एगो इसकी तो हो जाएगी एक्स माइनस सेवन। ये क्या है, आई वाज सेवन टाइम्स, तो मतलब ये सेवन टाइम्स था किसके, वाई माइनस सेवन के। तो एक इक्वेशन तो यहां से आ जाएगी, ठीक है बेटा। सेवन ईयर्स एगो की बात कर रहा है, मतलब इससे सात साल पहले की बात कर रहा है, समझ गए। फिर क्या बोल रहा है, also three years from now, अब ये तीन साल बाद की बात कर रहा है, मतलब इसकी एज तो हो जाएगी x plus three, I shall be three times, तो ये कितना तीन गुना हो जाएगा वाई प्लस थ्री के, ठीक है। ये इक्वेशन नंबर दो। Is not this interesting, represent this situation algebraically and graphically. दोनों इक्वेशन निकाल लेंगे और वहां से उनको ग्राफ पे ड्रॉ करके बता देंगे, जैसे कल अपन ने किया था, आज भी किया है काफी, ठीक है। और कोई सवाल है, डाउट किसी को? चलो आज की क्लास अपन करते हैं यहीं पे समाप्त, और फिर से मिलते हैं कल की क्लास में। कल की क्लास में अपन बात करेंगे किसकी, Substitution Method की। एल्जेब्रिक मेथड अपने पास टोटल तीन होते हैं, सब्स्टिट्यूशन, एलिमिनेशन और cross multiplication. Cross multiplication syllabus से हट गया है तो अपन, अ, पहले सब्स्टिट्यूशन की बात करेंगे, फिर एलिमिनेशन की। और उसके बाद कुछ वर्ड प्रॉब्लम्स करेंगे। वर्ड प्रॉब्लम भी है इसमें, ये हटी नहीं है। वर्ड प्रॉब्लम के बारे में थोड़ी सी चर्चाएं करेंगे आने वाली क्लासेज में। चलो बाय बाय बच्चों, फिर से मिलते हैं कल की क्लास में।